हेलो दोस्तों, आज की कहानी का नाम है मिठाई वाला बहुत ही मीठी स्वरों के साथ वे गलियों में घुमता हुआ कहता बच्चों को बहलाने वाला, खिलाने वाला इस अधूरे वक्के को वे ऐसे विचित्र किन्तु मादक मधूर ढंग से गाकर कहता कि सुनने वाला एक बार इस्थिर हो जाता बच्चों को अपनी गोद में उलिये, यूवतियां छज्जों पर नीचे जाकने लगते गलियों और उनके अंतर व्यापी छोटे छोटे उध्यानों में बच्चों का जुन उसे गेर लेता और तब वह खिलोने वाला वही बैठकर खिलोने की पेटी खोल देता बच्चे खिलोने देखकर पुल्कित हो उटते वे पैसे लाकर खिलोने का मोलबाव करने लगते पूछते इच्छा नुसार उन्हें खिलोने देदेता और उनकी ननी ननी उंगलियों से पैसे ले लेता और बच्चों को इच्छा नुसार उन्हें खिलोने दे देता खिलोने लेकर फिर बच्चे उच्छलने कूदने लगते और तब फिर खिलोने वाला उसी प्रकार गाकर कहता सागर की हिलोर की भाती उसका यह मादक गाना गली भर के मकानों में इस और से उस और तक लहराता हुआ पहुशता और खिलोने वाला आगे बढ़ जाता राय विजे बहादूर के बच्चे गवी एक दिन खिलोने लेकर घर आये वे दो बच्चे थे चुन्नू और मुन्नू चुन्नू जब खिलोने लेकर आया तो बोला मेला गोला कैचा चुन्दल है मुन्नू बोला ओल देखो मेला कैचा चुन्दल है दोनों अपने हाथी घोडे लेकर घर भर में उचलने लगे इन बच्चों की मा रोहिनी कुछ देर तक खड़े खड़े उनका खेल देखती रही अंतमी दोनों बच्चों को बुला कर उसने पूछा अरे ओ चुन्नू मुन्नू ये खिलोने तुमने कितने में लिये हैं मुन्नू बोला दो पैच्चे में खिलोने वाला दे गया रोहिनी सोचने लगी इतने सस्ते कैसे दे गया कैसे दे गया है यह तो वही जाने लेकिन दे तो गया ही है इतना तो निश्य है एक जरासी बात थेरी, रोहिनी अपने काम में लग गई फिर कभी उसे इस पर विचार करने की आवशक तभी भला क्यों पड़ती छै महीने बाद, नगर भर में दो-चार दिनों में एक मुरली वाले की आने का समाचार फैल गया लोग कहने लगे, भई वाह, मुरली बजाने में वह एकदम उस्ताद है मुरली बजा कर, गाना सुना कर वह मुरली बेशता भी है, वो भी दो-दो पैसों में भला, इसमें उसे क्या मिलता होगा, मैनत भी तो ना आती होगी एक व्यक्ती ने पूछ लिया, कैसा है वह मुरली बाला, मैने तो उसे देखा नहीं उत्तर मिला, उम्र तो उसकी अभी अधिक ना होगी, यही 30-32 का होगा दुबला पतला गोरा यूवक है, विका नेरी रंगीन साफा बानता है वही तो नहीं, जो पहले खिलोने बेचा करता था क्या वे पहले खिलोने भी बेचा करता था हाँ, जो आकार प्रकार तुमने बतलाया, उसी प्रकार का वह भी था तो वही होगा, पर भई है वह एकदम उस्ताद प्रति दिन इसी प्रकार उस मुर्गली वाले की चर्चा होती प्रति दिन नगर की प्रते गली में मृदुन स्वर सुनाई पड़ता बच्चों को बहलाने वाला मुर्गली वाला रोहिनी ने भी मुर्गली वाले का यह स्वर सुना तुरंत ही उसे खिलोने वाले का स्मिरन हो आया उसने मन ही मन कहा खिलोने वाला भी इसी तहे गागा कर खिलोने बेचा करता था रोहिनी उठकर अपने पती विजय बाबु के पास गई जरा उस मुरली वाले को बुलाओ तो चुन्नू मुन्नू के लिए ले लू उसी तरह उसे लिये हुए वे दरवाजे पर आकर मुरली वाले से बोले क्यों भाई किस तरह देते हो मुरली किसी की टोपी गली में गिर पड़ी किसी का जूता पार्क में ही छूट गया और किसी की पजामा ही धीली होकर लिटक गई इस तरहे दोड़ते हाफते हुई बच्चों का जुन्ट आ पहुंचा एक सुर में सब वोल उठे अंबी लेंदे मुल्ली और अंबी लेंदे मुल्ली मुल्ली वाला हर्ष गडगद हो उठा बोला सब को देंगे भाया लेकिन जरा रुको ठैरो एक एक को देने दो मेरे पास एक दो नहीं पूरी सत्तावन हाँ बाबुजी क्या पुछा था आपने कितनी में दी दी तो वैसे तीन तीन पैसे के हिसाब से है पर आपको दो दो पैसे में ही दे दूंगा विजय बाबु भीतर जाकर दोनों रूपों में मुश्कुरा दिये मन ही मन कहने लगे कैसा है देता तो सब को इसी भाव से है पर मुझ पर उल्टा एहसान लाद रहा है फिर बोले तुम लोगों की जुट बोलने की आदत होती है देते होंगे सभी को दो दो पैसों में पर एहसान का बोजह मेरे ही उपर क्या है यह तो ग्रहकों का दस्तूर होता है कि दुकानदार चाय हानी उठाकर चीज क्यों न बेजे पर ग्रहक यह समझते हैं दुकानदार मुझे लूट रहा है आप भला काहे को विश्वास करेंगे लेकिन सच पूछिए तो बाबुजी असली दाम तो दो भी पैसा है आ आप कहीं से दो पैसे में यह मुर्ली नहीं पा सकते मैंने तो पूरी एक हजार बनवाई थी तब मुझे इस भाव पड़ी है विजे बाबु बोले अच्छा मुझे ज्यादा वक्त नहीं जल्दी से दो ठोर निकाल दो दो मुर्लिया लेकर विजे बाबु फिर मकान के भी वोठी की मुर्ली निकाल दीता छे बड़ी अंच्छी मुर्ग इंठी घली है तुम यहीं ले लो बाबु राधा बाबो तुम्हारे लायक तो बस यहीं है हाँ भया तुमको वहीं देंगे वी कि उनलक तुमным वेशी न चाहिए यह नरगिरंगि अच्छा है वहींलों ले आए पैसे अच्छा ये लो तुम्हारे लिए मैंने पहले से ही निकाल रखी है तुमको पैसे नहीं मिले तुमने अम्मा से ठीक तरे मांगे ना होंगे दोती पकड़ कर पैरों से लिपट कर अम्मा से पैसे मांगे जाते हैं हाँ फिर जाओ अपकी बार मिल जाएंगे तू अन्मी है तो क्या हुआ ये लो पैसे वापस लो ठीक हो गया ना हिसाब मिल गए पैसे देखो मैंने तरकी बताई अच्छा अब तो किसी को नहीं लेनी ना सब ले चुके तुम्हारी मा के पास पैसे नहीं है अच्छा तुम भ पैटे होई रोहिनी मुर्ली वाले की सारी बाते सुन रही आज भी उसने अनुभव किया बच्चों के साथ इतने प्यार से बाते करने वाला फेरी वाला पहले कभी नहीं आया फिर वह सौदा भी सस्ता कैसे बेचता है भला आदमी जान पड़ता है समय की बात है जो बेचा रोहिनी इसे सुनकर मन ही मन कहने लगी और सवर् कैसा मिठा है इसका बहुत दिनों तक रिच्चों के प्रति इसने बहरी बात ही याद आती रहे महिने के महिने आये और चले गए फिर मुरली वाला ना आया धीरे धीरे उसकी इसमित्ती भी शिर्ण हो गई आच महिने बाद सर्दी के दिन थे रोहिनी स्नान करके मकान की छट पर चड़कर केश तुखा रही थी इस समय नीचे की गली में सुनाई पड़ा बच्चों को बहलाने वाला मिठाई वाला मिठाई वाले का सुवर उसके लिए परिचित था जट से रोहिनी नीचे उतर आई उस समय उसके पती मकान में नहीं थे हाँ उनकी व्रिधा दादी थी रोहिनी उनके निकटा कर वो ली दादी चुन्नू मुन्नू के लिए मिठाई लेनी है जर्ण कमरे में चलकर ठहराओ मैं उधर कैसे जाओं कोई आता ना हो जर्ण हटकर मैं भी चिक की ओट में बैठी रहूंगी दादी उठकर कमरे में आकर बोली ए मिठाई वाले इधर आना मिठाई वाला निकट आ गया बोला कितनी मिठाई दूमा ये नई तेरे की मिठाईया है रंग भी रंगी कुछ-कुछ खटी, कुछ-कुछ मिठी जाय के दार बड़ी देर तक मुँँ में टिकती है जल्दी नहीं गुलती बच्चे बड़े चाओ से चूचते है इन गुणों की सिवा ये खासी भी दूर करती है कितनी दूम? चप्टी, गोल, एलदार गोलिया है पैसे की सोला देता हूँ दादी बोली सोला तो बहुत कम होती है भला पच्चिस तो देते मिठाई वाला नहीं दादी, अधिक नहीं दे सकता इतना भी देता हूँ यह अब मैं तुम्हें क्या खेर, मैं अधिक ना दे सकूँगा रोहिनी दादी के पास ही थी बोली दादी, फिर भी काफी सस्ता दे रहा है चार पैसे की ले लो ये पैसे रहे मिठाई वाला मिठाईयां गिनने लगा तो, चार की दे दो अच्छा पच्चिस नहीं सही, बीस ही दो अरे हाँ, मैं बूरी हुई मोल भाव, अब मुझे जादा करना आता भी नहीं कहते हुए दादी के पोपले मूँ से जरासी मुस्कुरहाट फोट निकली रोहिनी ने दादी से कहा दादी, इससे पूछो तुम इस शहर में और कभी भी आये थे या पहली बार आये हो यहां के निवासी तो तुम लगते नहीं दादी ने इस कथन को दोराने की चेश्टा की ही थी कि मिठाई वाले ने उत्तर दिया पहली बार नहीं और भी कई बार आ चुका हूँ रोहिनी चीश की आठ से बोली पहली यही मिठाई बेशते हुए आये थे या और कोई चीज लेकर मिठाई वाला हर्ष, संशय और विष्मियादी भावों में डूप कर बोला इससे पहले मुरली लेकर आया था और उससे भी पहले खिलाउने लेकर रोहिनी का अनुमान ठीक निकला अब तो वह उससे और भी कुछ बाते पूछने के लिए अस्तिर हो उठी वह बोली इन विपसायों में भला तुम्हें क्या मिलता होगा वह बोला मिलता भला क्या है यही खाने भर को मिल जाता है कभी नहीं भी मिलता पर हाँ, संतोश, धीरच और कभी-कभी असीन सुख जरूर मिलता है और यही मैं चाता भी हूँ सो कैसे, यह भी बताओ अब विर्थ उन भातों की चर्चा क्यों करूँ उन्हें आप जाने ही दे उन भातों को सुनकर आपको दुख ही होगा जब इतना बताया है तब और भी बता दो मैं बहुत उस्ख हूँ तुम्हारा हर्जा ना हो मिठाई में और भी नेलूंगी अतीशे गंभीरता के साथ मिठाई वाले ने कहा मैं भी अपने नगर का एक प्रतिष्ठित आदमी हूँ मकान, व्यवसाय, गाड़ी, घोड़े, नौकर, चाकर सभी कुछ है इस्तरी थी, छोटे-छोटे दो बच्चे भी थे मेरा वै सोने का संसार था बाहर संपती का वैभव था बीतर संसारिक सुक था इस्तरी सुन्दर थी, मेरी प्राण थी बच्चे ऐसे सुन्दर थे, जैसे सोने के सजीव खिलो ने उनकी अठखेलियों के मारे घर में कोला हल मचा रहता था समय की गती, विधाता की लिला, अब कोई नहीं है दादी, प्राण निकाले नहीं निकले इसलिए अपने उन बच्चों की खोज में निकला हूँ वे सब अंत में होंगे तो यहीं कहीं आखिर कहीं ना जन में ही होंगे उस तरह रहता घुल घुल कर मरता इस तरह सुक संतोष के साथ मरूँगा इस तरह के जीवन में कभी-कभी अपने उन बच्चों की एक जलक सी मिल जाती है ऐसा जान पड़ता है जैसे वे इन ही में उशल उचल कर हस खेल रहे है पैसो की कमी थोड़ी है आपकी दया से पैसे तो काफी है जो नहीं है इस तरह उसी को पा जाता हूँ रोहिनी ने अब मिठाए वाले की और देखा उसकी आखे आंसों से भरी वेंगी इसी समय चुन्नू मुन्नू आ गए रोहिनी से लिपटकर उसका आचल पकड़कर बोले अम्मा मिठाई मुझसे लो यह कहकर ततकाल कागज की दो पुडियां मिठाई हों से भरी मिठाई वाले ने चुन्नू मुन्नू को दे दी रोहिनी ने भीतर से पैसे फैंक दिये मिठाई वाले ने पेटी उठाई और कहा अब इस बार ये पैसे ना लूँगा दादी बुली अरे अरे नाना अपने पैसे लिए जा भाई तब तक आगे फिर सुनाई पड़ा उसी प्रकार का मादग मददल स्वर में बच्चो को बहलाने वाला मिठाई वाला दोस्तों आज की कहानी आपको कैसी लेगी हमें कमेंट में जरूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें थैंक यू फूर लिसनिंग